भारत में आए दिन गरीबी और बेरोजगारी बढ़ती जा रही है जिसका असर है कि ये भी देखने को मिला है कि महिलाओं को अपनी किराय पर देनी पढ़ रही है जिसे इंगलेश में सैरोगेसी कहा जाता है भारत में अब मजबूरी के चलते इस चीज का चलन बढ़ने लगा है लोगडाउन के बाद से भारत में बहुत से ऐसे गरीब और मध्यम वरगय परिवार है जिनका काम छूट चुका है और जो पूरे तरीके से बरबाद हो चुके हैं आर्थिक तंगे के मार झेल रही है नही जाता है पहने हम सेरोगेट का मतलब समझते हैं सेरोगेशी एक महिला और दंपती के बीच में एग्रिमेंट होता है जिसके तहत महिला की कोक यानि कि उनका पेट इस्तमाल किया जाता है एक बच्चा पैदा करने के लिए विर्या का इस्तमाल करके उनमें भुरून विक्सि महिला को जिसकी कमाई हर महिने 45,000 रुपे थी उनकी कमाई लोगडाउं के चलते घटकर बहुत कम हो गई है और उनके पती को भी सिर्फ 25% सेलरी ही कुछ महिनों से मिल रही है भारी भर कम लोन उन्होंने बैंक से लिया हुआ था बैंक वाले अब प्रेशान करने लगे हैं जि उसकी तलाश में थी लेकिन कोई option और न मिलने के वज़े से उन्हें मजबूरी में इस रास्ते पर चलना पड़ा और अपने पेट में किसी और का बच्चा पैदा करना पड़ा ऐसे ही खबरे गुजरात से लगातार सामने आ रही है जिसमें जारतर महिलाएं जो घरों में क के सामने आया है जिसमें कि 23 वर्षे यूहती का काम छुटने की वज़े से उन्हें ये रास्ता अपना ना पड़ा मजबूरी में उनके पास काम का कोई और विकल्प नहीं था काम उन्होंने ढूंडा पर उन्हें मिला नहीं ऐसे में उनको किसी ने सेरोगेसे की सला दी और उन्होंने इसे स्विकार कर लिया पिछले कुछ वक्त में गुजरात से ऐसे 20 से ज़्यादा मामले सामने आ चुके हैं जहां पर यूवती या महिला को मजबूरी में ऐसा कम करना पड़ा है पहले भारत में ये मामले बहुत कम सामने आते थे लेकिन जब से लोगडाउन पड़ रहा है ऐसे में हम बात करते हैं भारत सरकार की या फिर राजय सरकारों की जो वादे करती है उन्होंने गरीब तपके को या मध्यमवरग्य तपके को बड़ा बड़ा पैकेज दिया था 20 लाग करोड का या कुछ और भी जो बड़े बड़े वादे किये गए थे उन महिलाओं को परिशान करती है या फिर उनके लिए बहतर रोजगार की व्यवस्था उपलब्द करती है